हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग कुछ एडवांस्ड लेवल की सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। दोस्तों मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। स्थानीय बाजार किसी क्षेत्र के लोगों की जीवन रेखा होती है। दोस्तों जीवन रेखा यानी कि लाइफ लाइन, आप एक साथ भी लिख सकते हैं। स्थानीय बाजार यानी कि लोकल मार्केट किसी क्षेत्र के, दोस्तों किसी के लिए कभी-कभी हम लोग ए एन का यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए ऑफ एन एरिया यानी कि किसी क्षेत्र के, तो यहां पर लिखेंगे local market is the lifeline. और यहां पर है लोगों की यानी कि ऑफ द पीपल, किसी क्षेत्र के of an area. Local market is the lifeline of the people of an area. यह एक ऐसा स्थान है जहां स्थानीय लोग अपनी दैनिक जरूरतों के लिए निर्भर रहते हैं। दोस्तों निर्भर रहना यानी कि डिपेंड ऑन या अपॉन, दैनिक जरूरतों यानी कि डेली रिक्वायरमेंट्स, स्थानीय लोग यानी कि लोकल पीपल। तो यह एक ऐसा स्थान है। दोस्तों यहां पर ऐसा के लिए आप सच भी लिख सकते हैं, सच अ प्लेस, और सीधे आर्टिकल ए का यूज कर सकते हैं। जैसे इट इज अ प्लेस जहां यानी कि वेयर स्थानीय लोग, द लोकल पीपल भी लिख सकते हैं या फिर द लोकल्स भी लिख सकते हैं सीधे, या फिर आप द लोकल कम्युनिटी भी लिख सकते हैं। निर्भर रहते हैं, डिपेंड्स अपॉन, अपनी दैनिक जरूरतों के लिए फॉर, जैसे यहाँ पर कम्युनिटी है तो आप इट्स का भी यूज कर सकते हैं, और किसी व्यक्ति को आप मन में लेते हैं जैसे द लोकल्स है तो आप देयर का भी यूज कर सकते हैं। फॉर देयर डेली रिक्वायरमेंट्स, दोस्तों यहाँ पर द लोकल कम्युनिटी लिखेंगे तो डिपेंड्स लिखेंगे, और सिर्फ लिखेंगे द लोकल्स तो एक से अधिक हो गया तो फिर एस ऐड नहीं करेंगे, तब सिर्फ डिपेंड लिखेंगे। It is a place where the locals depend upon for their daily requirements. दिन भर आप आपूर्तिकर्ताओं, खरीदारों और आवारा लोगों की बहुत हलचल देख सकते हैं। दोस्तों आपूर्तिकर्ताओं यानी कि सप्लायर्स, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, बहुत सारे इंग्लिश वर्ड सीखेंगे। खरीदारों यानी कि बायर्स, आवारा लोग, इसे लॉलर्स भी कहा जाता है, लॉलर। हलचल, इसके लिए आप लिख सकते हैं हसल एंड बसल। दिन भर, इसके लिए आप लिख सकते हैं throughout the day, throughout the day काफी इंपोर्टेंट फ्रेज है, याद रखेंगे। दिन भर, थ्रू आउट द डे। बहुत का यहां पर आप लिखेंगे अ लॉट ऑफ। तो दोस्तों यहां पर लिखेंगे थ्रू आउट द डे आप देख सकते हैं, यू कैन सी, क्या देख सकते हैं? आपूर्तिकर्ताओं, खरीदारों और आवारा लोगों की बहुत हलचल। A lot of hustle and bustle of suppliers, buyers and lollers. Throughout the day, you can see a lot of hustle and bustle of suppliers, buyers and lollers. यह स्थान हमेशा गतिविधि से भरा रहता है। तो दोस्तों गतिविधि से भरा रहना, इसके लिए आप लिख सकते हैं अ बज विद एक्टिविटी। तो दोस्तों काफी इंपोर्टेंट फ्रेज या वर्ड आप मान सकते हैं, अ बज विद एक्टिविटी। तो यहां पर लिखेंगे this place is always abuzz with activity.
दोस्तों ये थोड़े एडवांस्ड लेवल के सेंटेंस है, आप सिंपल सेंटेंस में भी लिख सकते हैं, जैसे यह स्थान हमेशा गतिविधि से भरा रहता है। This place is always full of activities, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। विशेष रूप से शाम के समय स्थानीय बाजार देखने लायक होता है। दोस्तों यहाँ पर है देखने लायक यानी कि वर्थ अ विजिट, यानी घूमने लायक, और देखने लायक लिखेंगे तो आप वर्थ सिंग भी लिख सकते हैं, वर्थ सिंग। तो दोस्तों यहाँ पर विशेष रूप से यानी कि स्पेशली या पर्टिकुलरली भी आप लिख सकते हैं। In the evenings, specially in the evenings स्थानीय बाजार देखने लायक होता है। The local market is worth a visit. Specially in the evenings the local market is worth a visit. स्थानीय संगीत या पान की दुकान से बजने वाला संगीत वातावरण को जीवंत कर देता है। दोस्तों जीवंत करना, इसके लिए आप एनलाइवन का यूज कर सकते हैं। वातावरण यानी कि एटमॉस्फेयर, स्थानीय संगीत यानी कि लोकल म्यूजिक, और इसे कह सकते हैं पान शॉप म्यूजिक। वैसे दोस्तों पान को बीटल कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? स्थानीय संगीत या पान की दुकान। तो यहाँ पर लिखेंगे लोकल म्यूजिक और द पान शॉप म्यूजिक वातावरण को जीवंत कर देता है, enlivens the atmosphere. Local music और the paan shop music enlivens the atmosphere. दैनिक उपयोग की वस्तुओं की खरीद के केंद्र होने के अलावा स्थानीय बाजार उस क्षेत्र के लोगों के लिए सामाजिक संपर्क का एक स्थान है। दोस्तों यहाँ पर के अलावा के लिए लिखेंगे बिसाइड्स।
होने के यानी कि बीइंग, दैनिक उपयोग की वस्तुओं की खरीद, तो यहाँ पर है खरीद यानी कि परचेज, तो कुल मिलाकर लिखेंगे परचेज ऑफ गुड्स, दैनिक उपयोग की, ऑफ एवरीडे यूज, यानी कि purchase of goods of everyday use. और यहाँ पर है सामाजिक संपर्क, इसके लिए आप लिख सकते हैं सोशल इंटरेक्शन। और दोस्तों यहाँ पर है उस क्षेत्र के लोगों के लिए, यानी कि for the people of that area. तो दोस्तों यहाँ पर ज्यादातर वर्ड्स क्लियर हो गए, अब इसे सेंटेंस में लिखना है। तो सबसे पहले है दैनिक उपयोग की वस्तुओं की खरीद के केंद्र होने के अलावा, केंद्र यानी कि सेंटर, तो यहाँ पर लिखेंगे बिसाइड्स बीइंग द सेंटर। और दोस्तों यहाँ पर सेंटर के बाद फॉर यूज करेंगे, centre for purchase of goods of everyday use. Besides being the center for purchase of goods of everyday use, स्थानीय बाजार उस क्षेत्र के लोगों के लिए सामाजिक संपर्क का एक स्थान है। तो यहां पर लिखेंगे द लोकल मार्केट एक स्थान है, इज अ प्लेस, सामाजिक संपर्क का, ऑफ सोशल इंटरेक्शन। अब यहां पर है for the people of that area, तो यहां पर भी लिखेंगे for the people of that area. Besides being the center for purchase of goods of everyday use, the local market is a place of social interaction for the people of that area. यहाँ पर दोस्तों जैसे बिसाइड्स का अर्थ होता है के अलावा, दोस्तों अपार्ट फ्रॉम का भी अर्थ होता है के अलावा, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं apart from being a centre. लेकिन दोस्तों इसके बाद ऑफ यूज नहीं करना है, हमेशा सेंटर फॉर ही होता है। Centre for the purchase ऑफ कमोडिटीज यानी वस्तुएं, ये वर्ड भी आप यूज कर सकते हैं गुड्स के बदले। दैनिक उपयोग के यानी कि ऑफ डेली यूज, और फिर वही लाइन लिखेंगे, the local market is a place of social interaction for the people of that area. तो ये वाला लाइन आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। Apart from being a center for the purchase of commodities of daily use, the local market is a place of social interaction for the people of that area. Local market is the lifeline of the people of an area. It is a place where the locals depend upon for their daily requirements. This place is always abuzz with activity. Especially in the evenings, the local market is worth a visit. Local music or the pan shop music enlivens the atmosphere. Apart from being a center for the purchase of commodities of daily use, the local market is a place of social interaction for the people of that area. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों आप मुझे कुछ रुपयों की सुपर थैंक्स भी कर सकते हैं। थैंक्स बटन आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं, लगभग 400 प्लस वीडियोज हैं और सभी वीडियो को काफी मेहनत से बनाया है, तो दोस्तों बारी-बारी से जरूर देखिए। खासतौर से Advanced Spoken English Structure के प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा। Story Writing through Translation, इसके अलावा Paragraph और Essay Writing through Translation, और दोस्तों बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, तो जरूर चेकआउट कीजिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.